नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको नए Voter ID किस तरह से बनाएं उसकी जानकारी देंगे। दोस्तों आप बहुत ही सिंपल तरीके से सिर्फ दो मिनट में घर बैठे बैठे अपने लिए Naya Voter ID बना सकते हैं। मान लीजिए आपके घर में आपके भाई बहन हैं या आपके बच्चे हैं जो अभी अठारह उन्नीस साल के हुए हैं और अभी तक आपने उनके लिए Voter ID नहीं बनाया और आप चाहते हैं उनके लिए Voter ID बनवाना, तो बहुत ही सिंपल तरीके से सिर्फ दो मिनट में घर बैठे बैठे उनके लिए आप Voter ID बना सकते हैं ताकि वो भी आने वाले समय में वोट डाल पाएँ। तो चलिए बात करते हैं उस तरीके की। तो सबसे पहले आपको करना है कि अपने गूगल ब्राउजर पर जाना है। गूगल ब्राउजर पर जाकर आपको यहाँ पर टाइप करना है एन वी एस पी। जैसे आप यहाँ पर N V S P type करेंगे तो देखिए इस तरह का पहला ऑप्शन आ जाएगा, N V S P service portal. तो आपको यहीं पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये सरकारी वेबसाइट खुल जाएगी जो कि चुनाव आयोग की एक सरकारी वेबसाइट है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ थोड़ा आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, फॉर्म सिक्स यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आप देख लीजिए। मैं इसको जूम करके भी थोड़ा दिखा देता हूँ। तो फॉर्म सिक्स का ये ऑप्शन दिखेगा। ये होता है नए Voter ID बनवाने के लिए, या अगर आप किसी दूसरे राज्य से किसी दूसरे राज्य में शिफ्ट हुए हैं तो भी आपको यहीं पर क्लिक करना है। ठीक है, तो आपको यहाँ फॉर्म सिक्स पर क्लिक करना है अगर आप नए Voter ID बनवाना चाहते हैं या आपने कहीं और से शिफ्ट किया है तो भी। तो जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का पेज खुल जाएगा जो कि एक फॉर्म है। ये हिंदी लैंग्वेज में आपको दिख रहा है, आप इसे लैंग्वेज चेंज भी कर सकते हैं यहाँ से। तो देखिए मैं यहाँ पर क्लिक करके इसे इंग्लिश कर लेता हूँ क्योंकि हिंदी में बहुत से टफ सब्जेक्ट, बहुत टफ थोड़े इसमें शब्द होते हैं जो हमें कई बार समझ नहीं आते, तो मैंने यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज इसकी सेलेक्ट कर ली है। ठीक है, उसके बाद देखिए अभी नीचे एक फॉर्म जो खुला हुआ है, यहाँ पर जो जो चीज़ें आपसे पूछी गई है वो आपको यहाँ ठीक ठीक भर देना है। जैसे कि आपका राज्य, आपका डिस्ट्रिक्ट, आप किस असेंबली के अंदर आते हैं, सारी चीज़ें वो आपको भरनी है। और यहाँ पर आपसे दो ऑप्शन पूछे जाएंगे। देखिए पहला ऑप्शन कि आप पहली बार वोटर हैं, पहली बार बनवा रहे हैं, या आप किसी दूसरे राज्य से शिफ्ट हुए हैं। तो यहाँ पर आप अपने मुताबिक यहाँ शिफ्ट कर लीजिए। अगर आप पहली बार हैं तो उस पर या दूसरे ऑप्शन पे। ठीक है, उसके बाद आप नीचे जाइए तो यहाँ पर आपसे आपका नाम, आपका सरनेम पूछा जाएगा और आपके घर में जिसका भी Voter ID बना हुआ है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर लिखनी पड़ेगी। ठीक है, आपके मम्मी पापा या किसी का भी अगर Voter ID बना हुआ है आपके घर में तो वो डिटेल आपको लिखनी है। उनके साथ आपका संबंध क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है यहाँ पर। उसके बाद नीचे जाएंगे तो आपको पूरा एड्रेस देना है। एड्रेस आप वो दीजिएगा जो आपके मम्मी पापा के जो Voter ID के पीछे जो भी लिखा हुआ है एड्रेस, वो आप कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर आपको लिखना है। ठीक है, अब ये सारी चीज़ें जब आप भर देंगे तो देखिए ये पूरा फॉर्म है। जब ये फॉर्म आप भर देंगे तो आप अपने जो फैमिली में जिस किसी का भी जो Voter ID बना हुआ है उस Voter ID का नंबर आपको यहाँ पर लिखना होगा। तो जब आप यहाँ पर नंबर लिख देंगे उसके बाद देखिए नीचे आपसे आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, आप ईमेल आईडी भी मांगी जाएगी, आप चाहें तो देना चाहें दे सकते हैं, नहीं देना चाहे तो मत दीजिए। और फिर उसके बाद आप थोड़ा नीचे जाएंगे तो आपसे यहाँ पर तीन डॉक्यूमेंट मांगे जाएंगे। एक तो आपकी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो, दूसरा आपका एज प्रूफ और तीसरा आपका एड्रेस प्रूफ। तो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आप पहले से ही फ़ोन में खींच के रख लीजिएगा और जैसे आप फ़ोटो खींच के रख लेंगे तो यहाँ से आप चूज़ फाइल करके, देखिए मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने फ़ोन से उस फोटो को अपलोड यहाँ पर कर दीजिएगा। उसके बाद दूसरा ऑप्शन आएगा एज प्रूफ का। तो एज प्रूफ में देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एज प्रूफ के लिए आप क्या क्या डॉक्यूमेंट यहाँ सब जमा कर सकते हैं। तो यहाँ जमा कर सकते हैं आप बर्थ सर्टिफिकेट हो, आपके पास दसवीं आठवीं का सर्टिफिकेट हो, पासपोर्ट हो, पैन कार्ड हो, ड्राइविंग लाइसेंस हो, आधार कार्ड हो, इनमें से कोई सा भी उसकी फोटो खींच के आप रख लीजिए और यहाँ से आप उसको अपलोड कर दीजिए। उसके बाद आपको अपलोड करना पड़ेगा एड्रेस प्रूफ। तो एड्रेस प्रूफ में आप ड्राइविंग लाइसेंस, पैन, बैंक की पासबुक और उस आधार कार्ड, पासपोर्ट, बिजली का बिल, पानी का बिल, तो आप ऐसी चीज़ें जिसमें आपका एड्रेस लिखा हो वो आप यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा। ठीक है, जैसे आप ये डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे उसके बाद यहाँ पर ये दो तीन चीज़ें और पूछी जाएगी, जैसे कि आपका टाउन, जहाँ जन्म का, स्टेट और ये डिस्ट्रिक्ट, बस यही लिखना है आपको यहाँ पर। और उसके बाद अपनी डेट लिख के यहाँ पर पहले नंबर के ऑप्शन पे यहाँ सेलेक्ट करके रखिएगा। और उसके बाद नीचे जब जाएंगे तो प्लेस और डेट लिखकर ये कैप्चा कोड आएगा, कैप्चा कोड आपको ये यहाँ पे भर देना है और उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देंगे आपका फ़ोन, आपका जो फॉर्म होगा वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। और सबमिट होने के बाद ये आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दे देगा और रजिस्ट्रेशन नंबर देने के बाद उसे आप संभाल के रखिएगा। उस रजिस्ट्रेशन नंबर को आगे आप जब भी अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक करें, यानी कि सर्च करें कि आपके एप्लीकेशन का क्या हाल है, तो उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। वो आप किस तरह से देखेंगे, देखिए हम यहीं उसी पेज पर आ गए जब हम फॉर्म सिक्स पर आए थे। तो उसी में नीचे आपको जब बाद में आप अपनी एप्लीकेशन का स्टेटस देखना हो तो आप यहाँ पर ही जाइएगा। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन स्टेटस का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो रजिस्ट्रेशन जो नंबर आपको दिया गया था अप्लाई करते वक्त वो आपको यहाँ पर लिखना होगा। और उसके बाद आप यहाँ पर ट्रैक स्टेटस पर क्लिक करके देख सकते हैं कि आपकी एप्लीकेशन का स्टेटस क्या है, कितना टाइम उसको बनने में लगेगा आपके Voter ID कार्ड को। ठीक है, तो एक जानकारी थी कि आप किस तरह से घर बैठे दो मिनट के अंदर अपने लिए एक नया Voter ID अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके जरूर बताइए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक भी कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और जिनका Voter ID नहीं बना उनका Voter ID बनवाने में उनकी मदद भी कीजिए ताकि एक भी वोटर पीछे न रह जाए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिएगा ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।